है यहां पर हमारे विश्व के नायक मानने स्वी नरेंद्र मोदी जी हमारे बीचनों पसीत है और मैं भारत मता की नरेंद्र मोदी जी जिन्दाबाद जिन्दाबाद, नरेंदर मोदी जिन्दाबाद, मैं पूरे बस्तर संभाग की ओर से, हमारे मानने राश्ची उपाद्धाच, मानने इस तरे डाक्टर रमन सिंग जे, प्रदेश अद्धाजी जे, स्त्री अरोन साव जे, और सभी हमारे नेताओं से निवेदन करूँगा, कि मानने पुर्दान मंत्री जी का गजमाला के साथ पर स्वागत करें, और आप सभी से आगरा जोर्दात तालियों के साथ पर उनका अभ्यादन करें, मोदी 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 नरेंदर मोदी जिन्दाबाद, नरेंदर मोदी जिन्दाबाद, नरेंदर मोदी जी जिन्दाबाद जोर्दात तालियों के साथ में अभिवादान स्वागत करिएगा हमारे बीच में विश्व के सब से ताकत और नेता हम सब के बीच में उपस्तित हैं अब मैं मने मुख्यातिती के स्वागत के लिए उनको पारंपर जेकट पहनाने के लिए हमारे कां केर के प्रत्या से भाई आसा राम नेताम जी से आगरा करूंगा वह आए हमाने नरेंद मोदी जी को पारंपरिक जेकेट सद्री पहिना करके स्वागत करें हमारे आदिवासी परंपरा के पहिचान मोदी मोदी जिन्दाबाद जिन्दाबाद नरेंद मोदी जिन्दाबाद मैं इसके पस्तान मनिराम कस्बजी से आगरा करूंगा कि गौर सिन्ग पहिना करके हमारे मानी मुख्यतिती जी का स्वागत करें मनी राम कस्यब जी और आप सभी से अगरा जोड़ता त्यालियों के साथ में अभिवाधन करें हमारे बस्तर के प्रत्या से भाई मनी राम कस्यब जी उनका अभिनंदन करें हैं हमारे इस मंच के माद्दम से नरेंद्र मोदी जिन्दाबाद नरेंद्र मोदी जिन्दाबाद नरेंद्र मोदी जिन्दाबाद और अब हमारे बीट में स्वागत उद्भधन के लिए मैं भारती जन्ता पार्टी के कि एसा सिप्रदेश अद्याज मानने सिरे अरून साव जी को आमंतरित करूंगा वाइं और हम सब के भीड में अपना ओजसी उत्वास दें मानने इस तरी अरून साव जी वल भारत माता की भारत बाता की भारती जंता पर्टी जंदाबाद कर दो बोलो दंतेश्वरी मया की, दंतेश्वरी मया की, चत्तिस गण महतारी की, चत्तिस गण महतारी की, अरे ओने इस सहिबो, अरे ओने इस सहिबो, अओने इस सहिबो, भारतिय जनता पार्टी जिन्दाबाद, नरंद्रमोदी जिन्दाबाद, नरंद्रमोदी जिन्दाबाद, आज के ये परिवर्तन महा संकल परहिली मा, बस तर्क से आए हुए, सभी भाई बहनों को, राम राम जै जोहार, नन्न दंतेश्वरी, आएन मोड कतान, निकिन जमय तोर्किन, राम राम जै श्री राम, विश्व के सबसे बड़े लोग तंत्र, विश्व के सबसे लोग प्रिय नेता, देश के जननायक, यसा स्वी प्रधान मंत्री मानलिय नरेंद्र मोडी जी का, मा दंतेश्वरी की पामंधरा, बुढा देव की धर्ती, दंड कारण्य की सपवित्र भुमी, जहांके कणकण में हमारे भाचा स्री राम चंद्र जी के चरणरज बिखरे हैं, हम अपने नेता जननायक, नरेंद्र मोडी जी का, स्वागत और अभिनंदन करते हैं, राम राम जै जोहार करते हैं, यह हमारा बस्तर भोले भाले अच्छे इंसानों का यह छेत्र है, और आज इस छेत्र में अपने जननायक को पाकर, पूरा बस्तर और छत्तिस गड़ आनंदीत है, प्रशन है, यह छत्तिस गड़ को, बस्तर को, पधान मंद्री माननी नरेंद्र मोडी जी कितना प्यार करते हैं, कितना लगाओ रखते हैं, यह इस बात से साबित होता है, कि दुनिया की सबसे बड़ी स्वास्त योजना, आयो समान भारत योजना की सुरवात के लिए उन्होंने बस्तर को चुना था, यह बस्तर के प्रती उनकी प्रेम को दरसाता है, आज एक आदिवासी समाज की बेटी त्रीमती द्रवपती मुर्मू को उन्होंने रास्ट पती के पद पर बिठाया, यह आदिवासी समाज के प्रती उनके प्रेम को दरसाता है, आज जिस प्रकार से वर्सों से महराज समाज, महराज समाज के लोग अपने समयधानी अधिकारों से वन्चिते, उनको अधिकार दिनाने वाले जननायक आदरनी प्रधान मंत्री माननियन नरेंद्र मोदी जी का आज बस्तर में आगमन हुआ है, ऐसे प्रदेश की बारा जन जातिया केवल लिपकी अत्रूटी से अपने समयधानी अधिकारों से वन्चिते, ऐसे लोगों को अधिकार दिलाने का काम करने वाले प्रधान मंत्री माननियन नरेंद्र मोदी जी आज बस्तर के धर्ती पर उनका आगमन हुआ है, आज उन्होंने बस्तर और चटिस गड़ को 26,000 करोड रूपई से अधिक की सावगात उन्होंने दी है, एक बार जोड़दार ताली बजा के माननी प्रधान मंत्री जी का अभिलंदन और स्वागत करे, लगातार चटिस गड़ के लिए 3,00,00 करोड रूपई से अधिक की रासी उन्होंने चटिस गड़ के विकास के लिए दी है, पर कांग्रेस का विकास विरोधी चेहरा सामने आया है, हमेशा की तरह, आज जब बस्तर और 36 गड़ को 26,000 करोड रूपई से अधिक की सावगात देने नरेंद्र मोधी जी आये हैं, तब ये कांग्रेस की सरकार, कांग्रेस पार्टी भुपेज बगेल ने बस्तर बंद का अवहान करके, अपना लोग तंत्र विरोधी चेहरा सामने लाया है, उजागर कराया है, पर बस्तर के लोगों ने कांग्रेस के अवहान को धता बताते हुए, इतनी बड़ी संख्या में यहाँ पर आए है, ये बताता है कि परिवर्टन होने वाला है, ये बताता है कि राज से कांग्रेस की अन्याई, अत्याचारी, भरस्ताचारी सरकार जाने वाली है, ये बताता है, मेरे बस्तर के प्यारे भाईयों बहलों, आज दुनिया के सबसे लोग प्रियनेता इस बस्तर की धर्ती में आए है, आम चो बस्तर खुबे सुन्दर, ऐसे बस्तर में आ जाए है, तो आज बोनों हाथ उठा के बता दे कि बस्तर से कांग्रेस साफ होने वाली है, कमल खिलने वाला है, जैजे श्री राम, जैजे श्री राम, अरे ओ नहीं सहिबो, ओ नहीं सहिबो, भारत माता की, दंते स्वरी महिया की, जैजे श्री राम, जैजे श्री राम, बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद मानने प्रदेश अध्यजे सिर अरून साहँ जी के लिए जोड़ात त्यालियों के सब उनका धन्यवाद गापित करिएगा और अब हमारे बीच में हमारे देश के प्रदान मंत्रे मानने नरेंद मोजी जी को इस्पृति चिन देने के लिए मानने रामिचार नेताम जी उन्हें इस्पृति चिन भेट कर रहे हैं और हमारे बीच में हमारे देश के सश्पृति प्रदान मंत्रे जीनोंने हमारे चतिर कर का एक एक दाना धान खरीदा है जीनोंने चारीज करोड़ लोगों को आई इसमान योजना दी है जीनोंने बारा करोड महिलाओं को गैस कनेक्शन देने वाले विश्व के सबसे ताकत तोर नेता मानने नरेंद्र मोधी जी हम सब के बीच में उपसित है मैं मानने नरेंद्र मोधी जी जिन्दाबाद नरंद्र मोदी जिन्दाबाद मोदी मोदी जय मा दन्तेश्वरी अपसे कुछ दैर पहले मुझे दन्तेश्वरी माता मंदिर में देवी का दर्शन करना और मा के आथिरवार लेने का सवभागे मिला मैं महराजा प्रबीर चंद्रभजेव जी को भी पुना अपने स्रद्धा सुमन अर्पित करता हूँ मैं जब भी बस्तर आया हूँ जगदलपूर आया हूँ आप सभी साथियों ने हर बार इतना प्यार दिया है इतने आथिरवाद दिये हैं मैं इसका शब्दों में वर्णन नहीं कर सकता हूँ और जब भी बस्तर की धर्ति पे आना हो जाए और बलिराम कश्यप जी की याद ना आये ये कभी हो नहीं सकता है अगर सच्चे आर्थ में बस्तर को समझना क्योंकि मैं यहां संगढ़न का काम करता था हर इलाके में जाता था बहुत समय मैंने यहां बिताया और मुझे पूरे बस्तर को समझना आदिवासी समाज को समझना यहां की समझ्याओं को समझना बलिराम जी कश्चप जी एक प्रकारते मेरे गुरू की तरह काम करते थे साथियों मेरा निरंतर प्रयास है कि आपके इस आसिरवात को यहां का विकास करके लोटाऊं दिन रात परिश्रम करके आपकी सेवा करके यह करज मैं चुका सको मेरे परिवार जनो कॉंग्रेस ने सिर्फ पांच वर्ष में 36 गड़की जो हालत कर दी है उसे पूरा देश देख रहा है कॉंग्रेस के विधाय को और मंत्रियों ने जो कारणा में यहां किये है उससे हर कोई त्रस्त है चारों तरफ प्रस्टा चार का बोल बाला है 36 गड़ में अपराद चरम पर है हत्याओं के मामले में 36 गड़ अगरणी राज्यों में पहुँच चुका है कभी कभी तो लगता है राजस्तान और 36 गड़ के बीच परदा चल रही है कि कहां सबसे ज़्यादा हत्याय होती है कहां सबसे ज़्यादा लूट होती है कहां सबसे ज़्यादा महिलाओं पर अत्याचार होते है राजस्तान और 36 गड़ आज कल एक दूसरे किस परदा में लगे हुई है 36 गड़ में विकास या तो पोस्टर और बैनरों में दिखता है या फिर कॉंग्रेस के नेताओं की तीजोरी में दिखता है कॉंग्रेस ने 36 गड़ को अगर दिया है तो वो है जूठा प्रचार और गोटालेबाज सरकार जूठे प्रचार की आड़ में ये लोगों की आँख में धूल जोगते है और आकंच प्रचार करते है इसलिए आज 36 गड़ के कौने कौने से एक ही आवाज आ रही है हर कौने से एक ही आवाज आ रही है 36 गड़ का हर एक व्यक्ति एक ही बात कह रहा है 36 गड़ कह रहा है आव नहीं सहीबो अव नहीं सहीबो बदल के रहीबो अव नहीं सहीबो बदल के रहीबो मेरे परिवार जनों ये बस्तर ये दड़न कारण्या आज बना हो ऐसा नहीं है यहाँ आदिवासी मेरे भाई बेन मोधी प्रधान मंत्री बना उसके बाद आकर के नहीं बसे हैं भाजपा की सरकार बनने के बाद ये मेरे आदिवासी भाई बेन नहीं आये अरे यहां के लोग तो तब भी थे जब प्रभू स्रीराम यहां आये थे मेरे आदिवासी भाई बेन चाहते थे इसलिए ही अटल जी की सरकार ने अलग चटिशगड का निर्मान किया भाजपास सरकारी थी अटल जी की सरकार थी जिसने केंद्र में अलग जन जातिय अलग मंत्राले बनाया जन जातिय विकास के लिए अलग बजेट बनाया और जन जातिय विकास के लिए पूरी सरकार के अंदर एक विभाग खड़ा कर दिया और कॉंग्रेस ने इतने दसतों का क्या किया भाई कॉंग्रेस ने बस्तर को भी तसकों तक नजर अंदाज किया आप लोगों की परवाई नहीं की उनके दो-चार ठेकेदारों को समालते थे और वही आपसे वोट लेकर के उनको दे देते थे उनकी गाड़ी चल जाती थी उनको आपकी परवाई नहीं थी यह बाजपा सरकार है यह मेडिकल कॉलेज इंजिनेरिंग कॉलेज बनाए बाजपा सरकार ने दंते वाड़ा में एजुकेशन सीटी बनाई और मैं तो उसको देखने गया था है सात्यों मैंने अपने जीवन का बड़ा हिस्सा यह मेरा सवभाग्य रहा है कि राजनिती में आने से पहले मेरे जीवन के बहुत भर्ष मैंने आदिवा सिक्षट्रों में गुजारा है मेरा तो आप से सीधा नाता है दिल का नाता है मुझे गर्व है कि देश की पहली आदिवासी महिला राश्पती बनाने का गवरोव भी भाजपा को मिला है आप जानते हैं कॉंग्रेस की तुलना में भाजपा सरकार आदिवासी समाज के लिए पांज घुना जादा बजेट देती है अगर वो एक रूपया देते थे तो हम पांच रूपया देते एह 100 रूपया देते थे तो हम 500 रूपया देते भाजपा सरकार ने ही 15 नवम्बर यानी भगवान बिर्शा मुंड़ा के जन्म दिवस को जन जातिय गॉरव दिवस गोशित किया हमारी सरकार आदिवासी सेनानियों और क्रांतिवारों को समर्पित स्वतंत्रता सेनानी मुजियम बनवा रही है हमने चत जनजाती वर के चात्रों को दी जा रही चात्रवुत्ति उसको भी धाई गुना कर दिया है बीते नव वर्षों में तीन सो से अधीक एक लव्य मोडेल आवासी बिद्यालाए मेरे जनजाती बच्चों के लिए हमने खोले है साथियों भाजपा सरकार देश में आकांची जिला कारकम चला रही है बस्तर संभा के भी अनेक जिले ये आकांची जिलों में शामील है अब तो हम उससे भी आगे बढ़कर के जिले से निकर्च के जाकर के आकांची ब्लॉक्स की पहचान कर रहे हैं इस अभ्यान के तहट सिच्छा, स्वास्त और रोजगार से जुड़े बड़े बड़े प्रोजेक्ट यहां शुरू होने वाले हैं इसके अलावा भी हम 36 गड़ के उसमें आदुनिक इंफ्रासेक्टर का अंदिर मार कर रहे हैं आज भी यहां 26,000, 27,000 करोड रुपिये उसके से भी अधिक प्रोजेक्ट बस्तर को मिले हैं, 36 गड़ को मिले हैं मेरे परिवार जनों, आज यहां बहुत बड़े और देश के आधुनिक तम स्टील कार खाने का लोकारपण हुआ है आप मुझे बताईए आपको गर्व हो रहा है या नहीं हो रहा है इतना बड़ा स्टील का कार खाना आपको मिला है आपको गर्व हो रहा है यह नहीं हो रहा है यह चत्तिजगर कॉंगरिस वालों को नहीं हो रहा है इतना बड़ा कारकम अभी सरकार का था चत्तिजगर सरकार का एक भी मंतरी भी नहीं आया मुख्य मंतरी भी नहीं उप्रमुख्य मंतरी भी आप कहिए भाईया आपकी भलाई के काम में यह सरकार ने आना चाहिए आना चाहिए यह आपका अगर भला चाहते हैं तो वहां आकर के बैठना चाहिए नहीं बैठना चाहिए नहीं आते हैं इतके दो कारण है एक उनको सरकार जाने की इतनी चिंता है इतनी चिंता है कि उनके पाद यहां आने के लिए समय नहीं है सरकार बचाने में लगे हैं और दूसरा कारण है यह मोदी है अगर मोदी के सामने जाना है तो कोई आकंठ प्रस्टाचारी मोदी चे आख नहीं मिला सकता है अगर इसलिए वो आने से डरते हैं भाग जाते हैं मेरे साथियों यह स्टील का कार खाना मुझे आदे हमारे बली राम जी कर से मुझ जमाने से हमें कहा करते थे इस कार खाने की मांग आप सभी दक दसकों से कर रहे थे हमारी जब मुख्यमंत्रियों की मिटिंग होती थी मैं गुजरात से मुख्यमंत्रि के नाते मिटिंग में आता था दिल्ली में रमान सिंग जी 36 गड़ के मुख्यमंत्रि के नाते आते थे और हर मिटिंग में रमान सिंग जी स्टील के कार खाने के लिए जोर से आवाज उठाते थे आपकी आवाज वो वहां पहुंचाते थे लेकिन आप जानते हैं कॉंग्रेस ने ये मांग क्यों नहीं मानी इसके पीछे कॉंग्रेस के कर्ट कमिशन और करप्शन की बोलवाला थी सोच पड़ी थी लंबे समय तक कॉंग्रेस की नीती रही है क्या करते थे कच्चा माल विदेश भेजो और फिर उसी कच्चे माल से बना महेंगा सामान महेंगे पैसे देखर के आयात करो कहते हैं न यहूं बार भेजो और फिर ब्रेड बना करके लाओ क्या ऐसा कोई करता है भई ऐसा कोई करता है क्या आप मुझे बताएए आप जो घर में चावल खाते हैं तो क्या ऐसा कोई करता है कि पहले उसका धान विदेश भेजा जाता है फिर वो धान विदेश में धुला जाता है फिर वो धान विदेश में साप किया जाता है फिर धान को वहीं विदेश में भी पकाया जाता है और फिर वो पका पकाया चावल आपको खाने के लिए मिल जाता है ऐसा कभी होता है क्या आप अपना धान अपना चावल खुदी करते नहीं करते हैं आप धान भी यहीं उगाते हैं उसे साभ भी यहीं करते हैं यहीं पकाते हैं और यहीं अपने घर में खाते भी है लेकिन कॉंग्रेस को ये करने में कट की कट हो जाती है कमिशन नहीं मिलता है इसलिए क्या किया है उन्होंने ये हमारे इलाके में जो आयन और है न ये दुनिया का उत्तम से उत्तम आयन और है दुनिया का ये हमारे बस्तर में है लेकिन ये क्या करते थे आयन और मैंसे श्टील यहां बनाने के बजाए जिसका कोई हिसाब किताम नहों कितना माल निकाला पता न चले जितना उठा सकता उठाओ विदेश भेज दो और बिच में मलाई खालो कोई भी सरकार होती तो उसकी पुरात्विक्ता होती कि यहां बस्तर में ही स्टील का कार खाना लगाए लेकिन कॉंग्रेस ने यहां से कच्चा माल निकाला और पिर कच्चा माली विदेश भेज दिया इसमें कॉंग्रेस के नेताओं ने कमाया यहां के नवजवानों को कुछ नहीं मिला बस्तर के नवजवान मद्दूरी करने के लिए दूसरे राज्यों में जाने के लिए मजबूर हो गए लेकिन भायों भेनों ये मोदी है आपके बीच में पला बड़ा है इसलिए आपका ही सोचता है गरीब की चिंता गरीब के हीत यही मोदी के दिमाग में भरा पड़ा रहता है इसलिए हमने दिल्ली में मुझे आपने सेवा करने का मोका दिया हमने बस्तर में इस टील कार खाने का काम तेजी से पुरा करवाया भाजपास सरकार ने लगबग 24,000 करोड रुपिए इस टील के कार खाने पर लगाए इससे इस छेत्र के 50-55,000 साथियों को रोजगार मिलना तै हुआ है सरकार ने ये भी तै किया है कि इस टील की जो प्लांट की छमता है उसको और बढ़ाना है मुझे और पुंजी लगानी है ताकि जादा लोगों को काम मिले यानि इस टील प्लांट पर अब जी हजारो करोड रुपियों का और निवेश होने वाला है और जब ज़्यादा निवेश होगा और बड़ा कारखाना होगा तो पूरे विस्तार की किस्मत और तेजी से बदलने वाली है अब मैं आपको बताता हूँ मेरे याँ गुजरात में स्टील बनाने का एक कारखाना है यहां तो आयन और भी नहीं है हम भार चला आते हैं है लेकिन इस्टील कारखाना होने के कारण Fahr बनाने के आने कारखाने बाल लग गए है और गाडियां बनाने क्योंकि इस्टील की उनको ज़रीवत थी पास महीं मिल जाता था अब यहां स्टील बन रहा है न और भी कारखाने यहां लगने वाले है और यहां पर करीब डेड़ लाग सात्यों के लिए नोकरी की रोजगार की संभावना बनेगी और मेरे शब्द लिखिये भाईया आज 36 गड़ का नोजवान रोजगार के लिए बाहर जाता है एक दिन ऐसा आएगा हिंदूस्तान के नोजवान रोजगार के लिए बस्तर आना चाहेंगे आप कलपना कर सकते हैं मोधी अगर यह काम कर देगा तो कॉंग्रेस के लोगों के लिए प्रश्टाचार के रास्ते रुख जाएंगे खदान मैंसे जो माल खाते थे उस पर मोधी ने ताला लगा दिया और इसलिए छट पटा रहे हैं आज भी कितनी जूठी बाते फ्यलाई लेकिन आपने उन पर ये तमाचा मारा है इतनी पब्लीक आकर के आपने उनको तमाचा मारा है जूठी बाते फ्यलाकर इनका इरादा समझिए पस्तर के मेरे नौजवानों इनका इरादा समझिए ये जूठी बाते फ्यलाकर ये स्टील प्लांट को भी हड़पना चाहते हैं इस स्टिल प्लांट को भी कॉंग्रेसी अपने बच्चों अपने रिष्टेदारों की तीजोरी भरने का माध्यम बनाना चाहते हैं लेकिन मेरे बस्तर के भाईयों बेनों ये मोदी की गारंटी है ये मोदी नहीं होने देगा ये बस्तर का स्टिल प्लांट आपका है बस्तर के लोगों का है स्टिल प्लांट के मालिक मेरे बस्तर के लोग है मेरे चत्तिस गड़ के लोग है मोदी इसका मालिक नहीं है मोदी इसका मालिक नहीं है और नहीं कोई देशरान नेता, कोई कॉंग्रेसी को मैं इसका मालिक बनने देने वाला हूँ इस प्लांट के मालिक सिर्फ और सिरफ बस्तर के मेरे भाई बहन है, यह हक आपका है, कोई आपका हक छिन नहीं सकता है इस पर कॉंग्रेस के नेताओं को किसी भी हालत में कबजा नहीं करने दिया जाएगा उनको कटकी कमपनी, कमिशन, कमपनी, प्रस्ताचार बेहिमानी करने का मोका नहीं दिया जाएगा आप मेरे साथ सहमत है, तो यह काम करिए, अपना मोबाईल फॉन निकालिए अपने मोबाइल की फ्लेश लाइट चालू कीजिए, मेरे इस बात के समर्थन में, आपने मोबाईल की फ्लेश लाइट चालू करें, शाबाद देखे वाद दूर दूर तक साबाद ये ये ताकत है वाद देखे ये मिडिया वाले आपकी फोटो लिकाल रहे देखे ये समर्थन है ये स्टिल प्लांट के लिए समर्थन है कैसा जुड बोलते थे और इमान दोरी देखे ये सचा ही यहाँ देखे कि बहुत पहुत धन्यवाद मेरे बस्तर के भाईयों बैनों मेरे परिवार जनों कॉंग्रेस का ट्रैक रिकॉर्ड दिखाता है कि उसे 36 गड़ के लोगों की परवार नहीं है उसकी प्रात्विक्ता सिर्फ और सिरफ 36 गड़ की संपदा को लूटना है 36 गड़ की खनी संपदा को लूटने भी कॉंग्रेस ने कोई कसर नहीं छोड़ी यहां से जो भी खनी निकलता था उसका हलाब कॉंग्रेस के राज में हमने बड़ा बडलाव किया हमने डिस्ट्रीक्ट मिनरल फंड बनाने का फैसला किया यानि जो भी खनी यहां से निकलेगा उसका एक हिस्सा आपकी मालीकी का होगा आपके विकास के लिए होगा यह खनीज मोदी की मालीकी की नहीं है एक खनीश चतिजगड की कॉंग्रेस सरकार की नहीं है यह आपकी है इसका हाग आपको देने का काम यह मोधी ने किया है भाजपा ने आपको विकास का साजेदार बनाया आपको पांटर बनाया इसके तहट चतिजगड को आठ हजार करोर रुपिये मिले हैं लेकिन जानते हैं कॉंग्रेस ने इस पैसे से क्या किया क्या कि कॉंग्रेस सरकार ने इसमें भी गोटाला कर दिया है ताथियों आपकी वन उपज के साथ कॉंग्रेस ने क्या किया यह भी आपने देखा है वन उपज तो हमारे जनजातिय समाज के आर्थिक जीवन का बहुत बड़ा हिस्सा रहा है लेकिन जब तक दिल्ली में कॉंग्रेस सरकार थी तब तक ये लोग सिरफ 10-12 वन उपजों पर ही MSP देते थे आज जो नवजवान है उन्हें ये पता होना चाहिए कि उनके माता पिता दादा दादी नाना नानी को कॉंग्रेस ने नमक से ठगा है नमक से ठगा है ये आज के नव जमानों को मैं बताता हूँ चिरोंजी जैसे बहुमुल्य वनुत्पात हमारे आधिवाजी परिवार इखटा करते थे बोरा बोरा लेकर हाट बजार पहुंचते थे वहाँ उन्हें दो चार किलो नमक देकर ही ठगा जाता था आपके दादा दादी के साथ ये किया इनोंने ये तो भाजपा सरकार है कि जिसने राशन की दुकानों में मुप्त में नमक देना शुरू किया तब जाकर कॉंग्रेस का ये शोशन बंद हुआ जो उत्पात MSP के दाइरे में नहीं थे उन्हें कॉंग्रेस के ठेकेदार ऐसे ही ओने पोने दाम पर खरीते थे फिर जादा मुनाभा पर बेद लेते थे आज बाजपा सरकार करीब करीब 91 उपज को MSP के दाइरे में ला चुकी है कितनी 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 कि पहले कितनी थी दस बारा कॉंग्रेस के जमाने में कितनी थी कि कॉंग्रेस के जमाने में कितनी थी मोदी कितना पहुंचाया मोदी ने कितना पहुंचाया यह आपके प्रति जो प्यार है न उसके कारण होता है बाजपा सरकार ने बन धन केंद्र बनाकर बन उपाच के बहतर दाम देने का रास्ता खोला है आज 36 गड़ के हजारों आदिवासी बैनों भाईयों को बन धन केंद्रों में रोजगार मिला है साथ क्यों, कॉंग्रेस के सरकार ने यहां तेंदुपत्ता संग्राकों के साथ क्या किया था यह भी आप अच्छी तरह जानते हैं, बाज़ बाज सरकार ने तेंदुपत्ता के काम से जुड़े परिवारों के लिए जो भी कल्यान कारी कारकम बनाये थे, वो कॉंग्रेस ने बंद कर दिये, बोनस कभी मिलता है, कभी नहीं मिलता, मिलता है, तो कम मिलता है, और पाना है, तो कॉंग्रेस वाले का कुर्टा पकड़ के जाना पड़ता है, उसके जेब में कुछ डालना पड़ता है, तेंदू पत्ता की खरिदी कभी होती है कभी नहीं होती है आदिवाच्यों का ऐसा सोसन अब 36 गड़ में नहीं चलेगा जैसे ही यहां भाजबा सरकार बनेगी वैसे ही तेंदू पत्ता संग्राव को के लिए के पहले की तरह ही बहतर व्यवस्ता बनाई जाएगी साथियों मैं आज 36 गड़ के धान किसानों को भी मेरे दिल की एक बात बताना चाहता हूँ कॉंग्रेस आपको धान की किमतों के नाम पर दोखा दे रही है जूठ बोल रही है सच्चा ये है कि 36 गड़ के धान किसानों का दाना दाना याद रखेंगे मैं जो क्या आद रखेंगे याद रखेंगे कि भूल जाएंगे गाउं गाउं जाके बताएंगे 36 गड़ के धान किसानों का दाना दाना केंद्र सरकार खरीती है मोधी सरकार खरीती है भाजपा सरकार ने एक लाख करोर रुपिये 36 गड़ के धान किसानों को दिये है यहाँ पर जब भाजपा सरकार बनेगी तो धान किसानों का पूरा पूरा ध्यान रखने की गारंटी यह मोधी की गारंटी है आगा एगा मेरे बस्तर के भाईयों बेरो मेरे 36 गड़ के भाईयों मेरे 36 गड़ के नव जवान है मेरे बस्तर के नव जवान है मोदी आज कहने आया है, आप मेरे सब्द लिक करके रखे, आपका सपना ही मोदी का संकल्प है, यही मोदी की गारंटी है, आज बस्तर सहीर, पूरे देश में आयुषमान भारत योजना के तहत हेल्ट अन्वेलनेस सेंटर बने हैं, मक्सद यह है कि दूर सुदूर की मेरी आदिवासी बहनों को इलाज के लिए नजदिक ही सुविदा मिले, पूरे चत्तिश गड़ में ऐसे लगवग 6,000 अस्पताल मनाए जा चुके हैं, इन में से 1000 से अधीक आयुषमान हेल्ट अन्वेलनेस सेंटर तो, सिरफ और सिरफ यह बेरे बस्तर संभाग में है, मोदी ने ही आपके 5 लाख रुपे तक मुप्त इलाज का प्रमंद किया, गरिप्त को मुप्त राशन की व्यवस्ता की पक्के घर का इंतजाम किया, पिजली और पाइप से पानी का प्रबंद किया, आदिवासी परिवारों के बेटे बेटियों के स्वरोजगार के लिए, सरकार विशे स्टेंड अप इंडिया योजना चला रही है, साथियों, आज मैं बस्तर के 36 गड़ के युवासाथियों को भी एक बात पताना चाहता हूँ, जो पहली बार अपना वोट डालने जा रहे हैं, ओ नवजवान मेरी बात सुनिये, आपको 2014 से पहले की गटनाओं के बारे में जानना जरूरी है, 2014 से पहले दिल्ली में जो सरकार थी न, अकबारों में बड़े-बड़े गोटाले चाहे रहते थे, लाखों करोडों के गोटाले यही खबरे होती थी, और पूरी दुनिया में हमारे देश का नाम पूरी तरह बदनाम करके रखा था, 2014 में देश ने कॉंग्रेस की सरकार को उखाड फेंका, और पूर्ण बहुमत की भाज़पा सरकार दिल्ली में बनाई, आज गोटालों के बजाए दुनिया में भारत के गवर्व की चर्चा होती है, भारत के सामर्थ की चर्चा होती है, आज दुनिया में हिंदुस्तान का डंका भज रहा है कि नहीं बज रहा है, एते नहीं पूरी ताकत से बताएं, हिंदुस्तान का डंका बज रहा है, अमेरिका में हिंदुस्तान का डंका बज रहा है, यूरोप में हिंदुस्तान का डंका बज रहा है, जपान में हिंदुस होता यह नहीं होता है कि इसलिए मेरा युवा साथियों आपको एक बात जरूर ध्यान रखनी है आज देश के बहुत कम राज्यों में कॉंग्रेस की सरकारे बच्ची है और एक बार जाती है ना 25-25 साल तक वापिस नहीं आती है और इसलिए जब इनके पास सरकारे ही कम है तो लूट का माल कुछी जगह से लूटना पड़ता है इसलिए जहां भी इनकी सरकार बनती है वो जम करके लूटते है पूरे हिंदुस्तान में उन्होंने राज्यस्तान चतिशगर ऐसे राज्य को लूट का सबसे बड़ा खजाना बना दिया है चतिशगर के ही लोग मुझे बताते हैं कि कॉंग्रेस के हर छोटे बड़े हर नेता ने 15 साल जो तक सरकार नहीं दिना वो जो खाद पड़ गई दिना वो भी जमा करने में लग गए पांच सालों में यानि 15 साल तक इनको चतिशगर को लूटने का मोका नहीं दिया अब वो सारी कसर भी अभी निकालना शुरू कर दिये है अरे इन्होंने तो गोमता के नाम पर भी प्रस्टाचार किया है जिन्होंने गोबर तक को नहीं छोड़ा उन्होंने क्या क्या नहीं किया इनके प्रस्टाचार के सबसे बड़े भुक्त भोगी मेरे नवजवान है मेरे बस्तर के लोग है कॉंग्रेस ने युवाओं को नोकरी का वादा दिया था लेकिन नौजमानों की नोकरी में ही गोटाला कर दिया कॉंग्रेस के नेताओं ने PCS भर्तियों में अपने बच्चों अपने रिष्तेदारों को सैट कर दिया किया अग नहीं किया चारों तरब लूट बचाई यह नहीं बचाई इनकी पार्टी तो राजनिती में भी अपने ही बच्चों को सैट करती है और नोकरियों में भी यही करती है 36 गड़ के लाखो परिवारों आदिवासी पिछडे परिवारे के बच्चों से कॉंग्रेस ने नोकरियां छिन ली है आपका अधिकार छिन लिया है नोकरियों तो दी नहीं जो पहले से सरकारी नोकरी में है उनको भी कॉंग्रेस ने लोगों ने लूटा है परिशान किया है ट्रांसपर पोस्टिंग को लेकर यहां सरयाम प्रस्टाचार हो रहा है बोली बोली जाती है ऐसे ही उगाई की जा रही है इसलिए चत्तिजगड कह रहा है आउ नहीं सहीवो बदल के रहीवो आउ नहीं सहीवो यह अपना ही सहीवो साथियो आप आस्वस्त रहिए आप कॉंग्रेस की सरकार बदल ये भाजपा इस पूरे लूट तंत्र को बदल देगी ये कॉंग्रेस ने लोग तंत्र को लूट तंत्र बनाया है और प्रजा तंत्र को परिवार तंत्र बना दिया है भाजपा सरकार बनते ही PCS गोटाले की जाच होगी गुनेगार भी कितना ही ताकतवर हो मोदी उसको जेल में डाल करके ही रहेगा हाद नवजवान हाद सरकारी कर्मचारी को पुरा न्याए मिलेगा मेरे परिवार जनो कल से कॉंग्रेस ने एक अलग लाप आरा अपना शुरू कर दिया है ये कॉंग्रेस के नेता कहते हैं जितनी आबादी उतना हक मैं कहता हूँ इस देश में अगर सबसे बड़ी कोई आबादी है तो वह आबादी गरीब है और इसलिए मेरे लिए गरीब ही सबसे बड़ी आबादी है और गरीब का कल्यान यही मेरा मकसद है मैं सोच रहा था कि पूर्वप्रदानमंत्री मनमोंसी जी क्या सोच रहे होंगे भारत के पूर्वप्रदानमंत्री मनमोंसी जी तो कहा करते थे कि देश के संसाधनों पर पहला हग माइनोरिटी का है अल्पसंख्यकों का है और उसमें भी मुसलमानों का है अब कॉंग्रेस कह रही है कि आबादी तै करेगी कि पहला का हग किसका होगा यानि क्या अब अल्प संख्यकों का हग कॉंग्रेस कम करना चाहती है क्या और आबादी के ही अहिसाब से ही अपताय होने वाला है तो पहला हग किसका होगा भई आबादी किसकी ज्यादा है किसका हग होगा जरा कॉंग्रेस वाले स्पश्ता करें क्या आबादी के हिसाब से हग मिलेगा क्या तो क्या आलप संख्यों को कॉंग्रेश हटाना चाहती है क्या तो क्या सबसे बड़ी आबादी वाले हिंदू अब आगे बढ़कर अपने सारे हग ले ले क्या मेरे परिवार जनो मैं पिछले काफी समय से कह रहा हूं और फिर आज दोरा रहा हूं कि कॉंग्रेश पार्टी को अब कॉंग्रेश के लोग नहीं चला रहे है कॉंग्रेश के बड़े बड़े नेता मुँपे ताला लगा के बैटे है न उनको पूछा जाता है न वो ये सब देख करके बोलने की हिम्मत करते है अब तो Congress को outsource कर दिया गया है, Congress को अब ऐसे लोग चला रहे हैं, पर दे के पिछे लोग ऐसी कमाल कर रहे हैं, ऐसे खेल खेल रहे हैं, जो देश विरोधी ताकतों से मिले हुए है कॉंग्रेश किसी भी कीमत पर देश के हिंदुओं को बाट कर भारत को तबाह कर देना चाहती है कॉंग्रेश गरीबों को बाटना चाहती है मोधी ने पिछले दस सान में सारी योजना ऐसे बनाई ताकि गरीबों में एक आत्मविश्वास पैदा हुआ है और मेरे लिए तो इस देश का गरीब यही सबसे बड़ी जाती है यही सबसे बड़ी बिलादी है अगर गरीब का भला हो गया देश का भला अपने आप हो जाएगा आज तक कॉंग्रेश ने ये खुलासा नहीं किया है कि कॉंग्रेस ने एक दूसरे देश के साथ क्या गुप्त समझोता किया है लेकिन देश देख रहा है इस समझोते के बाद कॉंग्रेस और ज्यादा भारत की बुराही करने में मज़ा आने लगी है भारत के अच्छी बातों को बूरी तरह पेश करने में मैं जा रही है ऐसा लगता है जैसे उनका भारत का प्रेमी कम होता जा रहा है मैं सभी देशवासियों आपको आगाह करता हूँ कॉंग्रेस और उसके सयोगों की इस नई साजीस हमें सतक रहना चाहिए और अगर हग की बात कर रही है तो मैं कहूंगा कि इस देश के संसाधनों पर पहला हग भारत के गरीब का है गरीब चाहे वो दलीत हो गरीब चाहे वो पिछड़ा हो गरीब चाहे आदिवासी हो गरीब चाहे सामान्य वर्गे से हो हमें सबसे बड़ी जाती मेरे लिए गरीब है हमें गरीब की चिंता करनी है हमें गरीब का जीवन बदलना है कॉंग्रेस देश के लोगों में आपसी खाई बढ़ाना चाहती है, बैर भाव बढ़ाना चाहती है, इसलिए कॉंग्रेस अब पुरी नई भाशा बोलने लगी है मेरे परिवार जनो कॉंग्रेस के दसोकों के शासन ने देश को सिर्फ गरीबी दी है कॉंग्रेस ने समाज को जाती के आधार पर बाटने का ही काम किया है ताकि इनका वोट बेंक सुरक्षित रहे कॉंग्रेस आज भी इसी काम में जुटी है आज भी यहां चत्तिस गड़ में अलग-अलग समाज अपने हक के लिए आवाज उठा रहे है लेकिन कॉंग्रेस के सरकार साजिस के तहत उन्हें जेल में डाल देती है उनकी आवाज को दमाने में जुटी है दूसरी तरह भाजबा सरकार सामाजी ज्याय के लिए पूरी तरह समर्पित है हाल में ही संसद में महरा महरा समाज को एसी वर्ग का दर्जा दिया गया है इस समाज की अमांग भाजबा सरकार ने पूरी की है वर्षों तक अपने दिकारों से बंचीत रहे अबारा अधिवासी वर्गों को स्टी का दर्जा देकर भाजवा सरकार ने एक एतियास इंदेने लिया यानि जिनकी सूथ कॉंग्रेस ये कभी नहीं लिए उनको हक देने बेखाजपा हमेसे आगे रही है मोधी की गारंटी बटलाब हर गारंटी पुरा होने की गारंटी कॉंग्रेस ने बहलाओ को भी दसकोता कारक्षन के बिना दोके में रखा नारी शक्ति बंदन अधिनियम आधिवासी बेटी हमारी मान्नी राजपती दवपती मुर्मुर्जी के हथ ताक्षर से कानून बन गया है अब यहां के SC, ST समाज से इस सभी बेनों के लिए विजान सबार और लोक सबा में 33% सित्यारक्षित हो गई है इसलिए कॉंग्रेस के कुशासन को हटाना है और बाजपा के सूशासन को लाना है इसलिए पूरे बस्तर को, जगदेलपूर को, 36 गड़ को आज एक संग्रेस के कुशासन को हटाएंगे और बाजपा के सूशासन को लाएंगे जब विकास का डबल इंजिन यहां फिर लगेगा यहां बाजपा का मुख्यमंतिर बेनेगा तो फिर से 36 गड़ विकास की नई रफ्तार पगड़ेगा एक बार फिर इतनी बड़ी तादार में आए आपने आशिरवाद दिये मैं आपका रदेश से बहुत-बहुत आभार करता हूँ बहुत-बहुत धन्यवाद दोनों हाथ उपर करके बूलिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत-बहुत धन्यवाद अपने अपने इस्तानों से खड़े हो करके मानने प्रधान मंत्री जी का धन्यवाद गापित करिए मानने प्रधान मंत्री जी ने हमारे बस्तर को 25 जार करोड की नगरनार इस्टिल प्रांट सोगात में दी है हम सभी उनका आभार व्यक्त करते है मैं सुस्त्री लता उसेंडी जी से आगरे करूंगा क्यों आए और आभार प्रदसन करे नरेंजर मोदी जिंदाबाद नरेंजर मोदी जिंदाबाद मोदी बस्तर की संपत्ती को बस्तर वासियों को समर्पित करने वाले विश्व के सबसे लोगप्री जन्नायक विश्व कल्यार की दिसा में कारी करने वाले जन्नायक भारत को पुनह विश्व गुरु बनाने के लिए अपना सर्वस्व समर्पड करने वाले जन्नायक लोगों के हिर्दय में विराजवान, विशु के सबसे लोकप्री नेता, भारत के यसस्वी प्रधान मंत्री मानी नरेन मोदी जी, आपने अपना बहुमुल्ले समय और आसीर वचन हम सबको दिया, आपका समस्त जनता की ओर से मैं आभार व्यक्त करती हूं, हम सबके साथ मंच तो आप यह सीदी तस्वीरे 36 गलखे जगदलपूर से देख रहे थे जहां प्रधान मंत्री नरेंदर वोदी पहुंचे थे, स्टील प्लांट